सो हेलो एवरीवन, कैसे हो बच्चों? देखो तो लास्ट क्लास में हम लोगों ने डिस्कस कर लिया था टाइप ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड्स के बारे में, uniform field, non uniform field और रेडियल फील्ड डिस्कस किया था। आज हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं बच्चों Electric Dipole. Electric Dipole चलिए स्टार्ट करते हैं। ए डाइपोल बोले तो दो पोल ना, क्यों क्लियर है मेरा बात ना? डाइपोल बोले तो दो पोल, डाई मींस टू होता है बच्चों, इसलिए डाइपोल। तो टॉपिक का नाम है Electric Dipole। स्टार्ट करिए, देखते हैं बच्चों। Electric Dipole, Electric Dipole हमने बोला भी था कि जब भी कोई टॉपिक स्टार्ट करेंगे थोड़ा सोचेंगे उसके बारे में क्या लिखा है। Electric Dipole, इलेक्ट्रिक बोले तो चार्ज से रिलेटेड है, डाइपोल मतलब चार्ज के दो पोल। वैसे चार्ज कितने तरह के होते हैं बच्चों? दो ही होते हैं, एक प्लस और एक माइनस, ये अलग-अलग पोल हैं। तो डाइपोल बोले तो यहाँ पर एक प्लस और एक माइनस आ जाएगा, ऐसा सोच रहे हैं। देखिए डाइपोल बोले तो दो पोल लिखा है यहाँ पर, दो पोल। डाइपोल बोले तो टू पोल, ये देखा हमने टू पोल। अब डाइपोल डिफाइन करते हैं, होता क्या चीज है जानते हैं बच्चों? दो इक्वल और अपोजिट चार्जेस आपस में कुछ डिस्टेंस पे अगर हों, दो इक्वल और अपोजिट चार्जेस एक दूसरे से कुछ डिस्टेंस पे हों, तो उसे हम उस सिस्टम को डाइपोल कहते हैं। क्या बोलते हैं? Dipole. Two equal and opposite charges separated by a finite distance form an dipole, form an dipole. ये केमिस्ट्री वेमिस्ट्री में बच्चों ये सब बोलते हैं। इसका एग्जांपल है HCl plus minus, NaCl plus minus, ये सब डाइपोल बनाते हैं क्योंकि इन दोनों आयन के बीच में कुछ डिस्टेंस होता है जिसे बॉन्ड लेंथ कहते हैं, वहां पर बनता है डाइपोल। तो Electric Dipole में एक प्लस चार्ज और एक माइनस चार्ज आपस में कुछ डिस्टेंस पे होते हैं, उन्हें क्या बोलते हैं हम? Electric Dipole। जैसा कि यहां पर देखिए बच्चों, एक प्लस चार्ज लिया हमने और एक माइनस चार्ज, यहाँ पर माइनस, ये रहा प्लस, और आपस में कुछ डिस्टेंस पे कितना डिस्टेंस ले लिया हमने यहाँ पर? टू एल। ये आखिर टू एल क्यों लिया मैं आपको बताऊंगा। एक्चुअल में हम सारे डिस्टेंस बच्चों ना कहाँ से मेजर करते हैं? डाइपोल के सेंटर से। जब डाइपोल के सेंटर से सारे डिस्टेंस मेजर करते हैं तो हम पूरे डिस्टेंस को टू एल लेंगे, ताकि सेंटर से डिस्टेंस मेजर करते समय एल बाई टू ना करना पड़े, इस वजह से ना। देखिए तो और ध्यान रखिए, ये जो चार्जेस को मिलाने वाली लाइन होती है उसे एक्सियल पोजीशन, एक्सियल बोलते हैं या एक्सिस ऑफ द डाइपोल कहते हैं। दिस इज कॉल्ड एक्सियल और एक्सिस ऑफ द डाइपोल। और इस लाइन के परपेंडिकुलर अगर कोई लाइन ड्रॉ करें तो उसे इक्वेटोरियल कहते हैं। क्या बोलते हैं उसे बच्चों? इक्वेटोरियल। ये दो पोजीशन है, ये इक्वेटोरियल और ये एक्सियल पोजीशन है।
Dipole मोमेंट, इधर ये तो डाइपोल क्या होता है अभी ये समझ में आया हम सबको। डाइपोल क्या होता है ये समझ में आया कि एक प्लस और एक माइनस चार्ज आपस में कुछ डिस्टेंस पे हो तो उसे क्या बोलते हैं, डाइपोल कहते हैं। डाइपोल में एक बेसिक टर्म डिफाइन करते हैं, अच्छा टर्म है, उसका नाम है, डाइपोल में डिफाइन करते हैं Dipole मोमेंट। एक टर्म है डाइपोल, वो बताता है कि कितना वैल्यू है, इंटेंसिटी ऑफ डाइपोल के बारे में बताता है कि डाइपोल कितना स्ट्रांग है, कमजोर है। उसके लिए एक टर्म डिफाइन करते हैं, उसका नाम है Dipole मोमेंट, जिसे हम पी से डिनोट करते हैं। जिसे किससे डिनोट करते हैं बच्चों, पी से। और ये Dipole मोमेंट होता क्या चीज है? Dipole मोमेंट होता है कोई एक चार्ज, मैग्नीट्यूड लेना प्लस माइनस हटा के, कोई एक चार्ज और इनके बीच में डिस्टेंस का मल्टीप्लिकेशन, कोई एक चार्ज और इनके बीच में डिस्टेंस का मल्टीप्लिकेशन। The product of magnitude of any of charge and the distance between them is known as, is known as dipole moment. Dipole moment इसी कहते हैं बच्चों। देखिए तो Dipole मोमेंट का ये जो फार्मूला है यहाँ पर लिख रहा हूं, देखिए मैं यहाँ पर, यहाँ देखिए P equals to charge into distance, distance कितना है two L, charge into distance, unit अगर Dipole मोमेंट का बात करेंगे तो देखिए चार्ज इंटू डिस्टेंस, चार्ज का कूलम, डिस्टेंस का मीटर, चार्ज का कूलम, डिस्टेंस का मीटर, तो ये का कूलम इंटू मीटर होता है, कूलम मीटर। सो क्लियर हो गया। एक और मजेदार बात मिला हमें कि जो डाइपोल होता है वो एक वेक्टर क्वांटिटी है। देखिए Dipole मोमेंट का फॉर्मूला होता है चार्ज इंटू इनके बीच का डिस्टेंस, जितना भी डिस्टेंस टू एल है तो टू एल से मल्टीप्लाई कर लिया, और ये एक वेक्टर क्वांटिटी है। Dipole मोमेंट अगर एक वेक्टर क्वांटिटी है तो उसका डायरेक्शन हमें पता होना चाहिए। उसका डायरेक्शन हमेशा माइनस से किधर होता है, प्लस की तरफ। तो दिखा देते हैं डायग्राम में। देखिए ये आपका Dipole मोमेंट पी है जिसका डायरेक्शन होता है किधर, बोलिए किधर, माइनस से प्लस की तरफ। डायरेक्शन होता है माइनस से प्लस की तरफ। Dipole मोमेंट का डायरेक्शन हमेशा माइनस से प्लस की तरफ है, यहाँ ध्यान रखिएगा। Electric Field के अपोजिट, Electric Field जबकि उल्टा होता है, लेकिन Dipole मोमेंट हमेशा माइनस से प्लस की तरफ होता है। Dipole मोमेंट किधर कहां से क्या होता है, माइनस से प्लस की तरफ। डायमेंशनल फार्मूला, डायमेंशन फार्मूला तो यहीं से लिख सकते हैं। चार्ज का होता है ए टी, है ना, सॉरी चार्ज का जो होता है आप बच्चों ए या I T बोलते हैं, I T, और डिस्टेंस का एल होगा तो L I T, L I T, ये इसका डायमेंशनल फार्मूला हो जाएगा। आगे बढ़ रहा हूं मैं, देखिए अगला जो हेडिंग है बच्चों torque, torque acting on electric dipole in uniform field. Torque acting on an electric dipole in uniform field. अगर आप किसी डाइपोल को किसी यूनिफॉर्म Electric Field में रखेंगे तो उस पर टॉर्क लगता है, जिससे, जिससे डाइपोल रोटेट करता है बच्चों। उस पर क्या लगता है, टॉर्क, जिससे डाइपोल क्या करता है, रोटेट करता है। उस पर टॉर्क लगता है जिससे डाइपोल क्या करेगा, रोटेट करेगा। जैसे हमने यहाँ पर एक यूनिफॉर्म फील्ड, देखो ये एक यूनिफॉर्म फील्ड लिया और इस यूनिफॉर्म फील्ड में मैंने एक डाइपोल रख दिया। ये एक डाइपोल है, यहाँ माइनस यहाँ प्लस, इनके बीच का टोटल सेपरेशन कितना है, टू एल ये एक डाइपोल यहाँ हमने रख दिया। अच्छा देखिए बच्चों, फ़ील्ड इधर से आ रहा है तो इस साइड प्लस चार्ज होगा और और इस साइड क्या होगा फिर माइनस चार्ज, क्योंकि इलेक्ट्रिक लाइंस हमेशा माइनस से प्लस चलती हैं और Dipole मोमेंट हमेशा, सॉरी, इलेक्ट्रिक लाइंस हमेशा प्लस से माइनस चलती है बच्चों, और Dipole मोमेंट हमेशा माइनस से प्लस चलता है। I think so clear हो गया होगा। इसमें देखिए बच्चों, इस प्लस चार्ज पे देखिए तो फोर्स इधर लगेगा, क्योंकि इधर प्लस है, इधर माइनस है, इधर अट्रैक्ट होगा, इधर रिपेल होगा, फोर्स इधर लगेगा। और, और इस माइनस चार्ज पे अगर आप देखेंगे तो फोर्स इधर लगेगा। प्लस पे फोर्स देखिए, जरा देखिए बच्चों, प्लस पे फोर्स इधर, माइनस पे इधर, अगर ऐसे फोर्स लगाया जाए तो ये क्या करेगा, ये जो Dipole है ये ऐसे देखिए, अगर आप फोर्स लगाएँगे एक इधर एक इधर, तो ये Dipole जो है ऐसे रोटेट कर जाएगा। कैसे ऐसे रोटेट करेगा, dipole rotate like this, dipole rotate like this, ऐसा ना होगा ना, तो ऐसा रोटेट कर जाएगा। तो रोटेशन होता है तो कितना टॉर्क लगेगा ये निकालना है, टॉर्क निकालना है बच्चों इसमें हमें। तो टॉर्क को टाउ से डिनोट करते हैं, टॉर्क को किससे डिनोट करते हैं, टाउ से। टॉर्क को हमने टाउ से डिनोट किया, देखिए तो टाउ इज इक्वल टू होता है force into perpendicular distance. Class eleventh में हमने पढ़ा होगा बच्चों, force into perpendicular distance, force into perpendicular distance. तो टॉर्क में हमने यहाँ लिखा फोर्स इनटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस। अब ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस यहाँ पे देखिए, मैंने यहाँ देखिए, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ट्रायंगल बना, जैसे आप देख सकते हैं बच्चों। परपेंडिकुलर डिस्टेंस के लिए मैं यहाँ पे देखिए, हम लोग इस पॉइंट के अबाउट निकाल रहे हैं, let this point is A, this point is B, और हम टॉर्क ए पॉइंट के अबाउट निकाल रहे हैं। तो ए से इस फोर्स का परपेंडिकुलर डिस्टेंस ऐसा ऐसा ड्रॉ, लाइन ड्रॉ कर दिया हमने। तो देखिए ये जो डिस्टेंस होगा यही परपेंडिकुलर डिस्टेंस होगा, ये डिस्टेंस, ये मान लीजिए पॉइंट ए लिख लिया गया है। ओके जस्ट अ मिनट बच्चों, मैंने थोड़ा गलत रिप्रेजेंट कर लिया है, हाँ ठीक है। उस ऊपर वाले पॉइंट को हमने ए लिख लिया है और इस पॉइंट को बी लिख लिया है। तो ये डिस्टेंस होगा ए से सी, जो ये सी पॉइंट ए सी डिस्टेंस है वही परपेंडिकुलर है। तो इस डायग्राम में दिख रहा है सर, ये जो ए सी है वही परपेंडिकुलर डिस्टेंस है, क्योंकि फोर्स और यहाँ से इसका परपेंडिकुलर डिस्टेंस, यहाँ से ये डिस्टेंस को हम लोग बोलते हैं torque. Force into perpendicular distance को क्या बोलते हैं, टॉर्क। तो हमने यहाँ लिखा torque is equal to F into A C. अच्छा, एफ की जो वैल्यू होती है वो क्या है बच्चों, एफ ये आपने पढ़ा होगा Electric Field जब पढ़े तभी, force is equal to charge into field. अगर फील्ड यहाँ पर ई है और इसका चार्ज क्यू है, इस पर जो लगने वाला फोर्स होगा वो होगा क्यू इंटू ई। तो एफ की जगह क्यू इंटू ई लिख लेंगे, एफ की जगह क्या लिखेंगे, क्यू इंटू ई। तो एफ की जगह क्यू इंटू ई लिख लीजिए, into distance AC. AC distance को निकालते हैं। देखिए ये जो ट्रायंगल है ना, इस ट्रायंगल में ये एंगल मान लीजिए आपकी, ये एंगल कितना है आपका, थीटा है, ये वाला एंगल थीटा है बच्चा। इस ट्रायंगल को यहाँ बाहर निकाल लिया हमने, लिख दिया ये tan थीटा, ये थीटा है। तो यहाँ से साइन थीटा की वैल्यू होगी परपेंडिकुलर हाइपोटेनस। तो साइन थीटा निकालो, साइन थीटा आ जाएगा perpendicular upon AC upon hypotenuse कितना है बोलिए, आएगा ए बी।
This is A B, A B means क्या है यहाँ पर टू एल, साइन थीटा आ जाएगा perpendicular upon hypotenuse, that is A C upon two L, और यहाँ से ए सी की वैल्यू आएगी टू एल साइन थीटा, और इसको उठा के यहाँ पर पुट कर देते हैं, यहाँ पर पुट कर देंगे ए सी की जगह पर, इसको उठा के यहाँ पर पुट करिए, कहाँ पर, ए सी की जगह पर, तो ए सी की जगह पुट कर देंगे तो आंसर आएगा torque is equal to Q E two L sine theta. और अगर हम लोग ध्यान रहे बच्चों, क्यू और टू एल को एक साथ लिख दें, याद करिए अभी इसे कुछ देर पहले ही क्यू इंटू टू एल को हम लोग क्या बोलते थे, पी, पी मतलब क्यू इंटू टू एल को क्या बोलते हैं, पी, पी मतलब डाइपोल मोमेंट, क्या डाइपोल मोमेंट, तो हमने यहाँ पर डाइपोल मोमेंट लिख लिया, इट इज पी, तो इसकी जगह पे हमने लिख दिया पी, तो ये हो जाएगा P is equal to Q into two L, तो यहाँ हमने लिखा P, P E sine theta, we can write here P E sine theta. तो ये जो टॉर्क का फार्मूला आया है वो है ये पी ई साइन थीटा, देख सकते हैं P E sine theta, P E sine theta. Maximum torque कब आएगा, जब थीटा की वैल्यू क्या हो जाएगी, मैक्सिमम टॉर्क तब आएगा जब थीटा की वैल्यू क्या होगी बच्चों, 90 डिग्री, और मैक्सिमम टॉर्क की वैल्यू हो जाएगी पी इंटू ई, क्योंकि साइन 90 हो गया तो पी इंटू ना साइन 91 होता है तो पी इंटू, और मिनिमम तब आएगा जब थीटा का वैल्यू 0 डिग्री हो या 180 डिग्री हो। 0 डिग्री होगा तब भी टॉर्क 0 आएगा, 180 डिग्री होगा तब भी टॉर्क 0 आएगा। एक चीज और ध्यान रहे, ये देखिए, ये एक्चुअल में ध्यान रहे साइन थीटा जब होता है ना तो हम लोग क्रॉस प्रोडक्ट यूज करते हैं। वेक्टर की दुनिया में जब दो वेक्टर के बीच में दो वेक्टर इंटू साइन थीटा हो तो साइन थीटा जो टर्म आता है क्रॉस प्रोडक्ट में आता है, इसलिए टॉर्क की जगह हम लोग लिखेंगे torque vector equals to P cross E. जब भी आपको टॉर्क निकालना हो पी क्रॉस ई और पी क्रॉस ई को ही क्या बोलते हैं, पी ई साइन थीटा। क्या बोलते हैं बच्चों, P E sine theta. Okay okay बच्चा लोग, तो यहाँ से बड़े आसानी से हमने टॉर्क निकाल लिया। टॉर्क याद रखिएगा, काम आएगा। कुछ क्वेश्चंस हैं इससे रिलेटेड, डाइपोल से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन देखिए क्या है बच्चा लोग, क्वेश्चन है magnitude of torque acting on a dipole is, magnitude of torque acting on a dipole is maximum when the angle is, when the angle is, dipole पे टॉर्क मैक्सिमम होगा जब एंगल क्या होता है बोलिए 90 डिग्री, एंगल 90 डिग्री होगा तब होता है टॉर्क मैक्सिमम। अभी तो पढ़ा हम लोगों ने। Next, which type of quantity is electric dipole moment, किस तरह का क्वांटिटी है Electric Dipole moment, scalar vector कैसा बोलिए, आंसर आया, आंसर वेक्टर। कैसा है बच्चों, वेक्टर। सो, अगला जो टॉपिक होगा वो है इलेक्ट्रिक फ्लक्स। तो जैसा हमने कहा बच्चों कि हम लोग आठ आठ दस दस मिनट का वीडियोस बनाएँगे ताकि आप लोग को पढ़ने में तकलीफ ना हो। कहीं भी रहिए फटाफट पढ़ लीजिए, बेसिक एकदम क्लियर होंगे। ध्यान रहे अगर आपको जेईई मेन एडवांस लेवल का पढ़ना हो, वैसे आप इसे पढ़ के मेन और नीट लेवल के क्वेश्चन कर सकते हैं। मैं क्वेश्चन भी कराऊँगा अभी, जैसे चैप्टर खत्म होगा हमने क्वेश्चन का सेशन चलेगा एक दो, कुछ क्वेश्चन कर सकते हैं, लेकिन ध्यान रहे बोर्ड लेवल ज़्यादा प्रीफर करिए। अगर आपको जेईई मेन या एडवांस के लिए पढ़ना है तो मेरे से पढ़ना पड़ेगा, फिर मेरे को कॉन्टैक्ट करिए, मैं जरूर पढ़ाऊंगा। ओके एवरीवन, ओके मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।